नमस्कार, आज हम बिंदियों के द्वारा गणित का एक और टॉपिक पढ़ने की कोशिश करेंगे, जो है असोशियेटिव प्रॉपर्टी ओफ मल्टिप्लिकेशन, आईए देखते हैं, मसा आएगा जी हां, हमारा टॉपिक है, असोशियेटिव प्रॉपर्टी ओफ मल्टिप्लिकेशन, सबसे पहले, मैंने एक स्ट्रिप ली है, जिसमें मैंने कुछ बिंदिया चिपकाई हैं, यहां एक रो में तीन बिंदिया चिपकाई गई हैं, और ऐसी कुल दो रोज हैं, दो पंक्तिया इसे मैं यहां रखता हूँ, यदि इसे ही हमें गणित के रूप में लिखना हो, तो हम लिखेंगे तीन बिंदिया और दो पंक्तियां, यह मिलके हमारे पास आ जाएगा छे, यदि इसी प्रकार की मैं चार और स्ट्रिप्स यहां लगाता हूँ, परतेक स्ट्रिप्स में पहले की तरह ही कुल तीन रोज और तीन बिंदियां और ऐसी ऐसी दो रोज हैं, तो इस प्रकार से हमारे पास चार स्ट्रिप्स हैं, इनकी यदि बिंदियों की संख्या देखनी हो तो वह होगी, तीन गुना दो छे, और छे बारा, और छे अठारा और चौबिस, इसे हम गडित रूप में कैसे रिखेंगे, परतेक स्ट्रिप्स में तीन बिंदियां हैं और ऐसी दो रोज हैं, और इस प्रकार की हमने कुल चार स्ट्रिप्स रखी हैं, यानि छे, गुना चार, अर्थाथ, चौबिस, यानि इन बिंदियों को भी हमने गिन कर देखा है कि इन पर चौबिस बिंदिया, चारो स्ट्रिप्स पर हैं, आएए अब इसे किसी और प्रकार से देखें, मैंने एक और स्ट्रिप्स ली हैं, जिस पर की मेरे पास चार रोज हैं, और परतेक में तीन-तीन बिंदियां हैं, इसे मैं यहां रखता हूँ, अब यहां मेरे पास चार रोज हैं, परतेक में तीन-तीन बिंदियां हैं, या चार बिंदियां हैं उनकी तीन रोज हैं, इन्हें आपस में गुना करके हमारे पास आ गया 12 ये दिखिए एक दो तीन चार और चार आठ और चार बारा और यदि ऐसी ही एक और स्ट्रिप मैं यहां रखता हूं बारा बिंदियों की अब हमारे पास स्ट्रिप्स हो गई दो यदि इसे मैं आपस में गुना कर दूँ तो ये भी आएगा 24 आएए हम इसे बिंदियों को गिनकर एक बार देख लेते हैं चार चार आठ चार बारा चार सोला चार बीस और चार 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 तो इस प्रकार से हमने देखा कि यदि तीन बिंदियों की दो रोज रिखकर और ऐसी ऐसी चार स्ट्रिप्स ली जाएं तो हमारे पास कुल बिंदिया आती हैं 24 और यदि चार बिंदियों की तीन रोज ले जाएं और ऐसी ऐसी दो स्ट्रिप्स ले जाएं तब भी हमारे पास कुल बिंदिया आती है 24 इसी को हम असोशियेटिव प्रॉपर्टी ओफ मर्टिप्लिकेशन कहते हैं इसी प्रकार से बिंदियों को अलग अलग प्रकार से यहां रख कर हम इस असोशियेटिव प्रॉपर्टी के और भी कई सारे उधारन सीख सकते हैं